असलाम आलेकूम फ्रेंड्स आज में आपके साथ बहुत ही लाजवाब से एक चिकन की रस्पी शेयर करूँगी आप इसे जरूर ट्राई करिएगा बहुत ही जबरदस बनके तयार होता है तो हाफ केजी चिकन को अच्छे से वाश कर लिए यहां ले लिया है दो टीबली स्प अधरक लशन का पेस्ट नमक डाल के और चीजों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं इसे कवर करके रख देते हैं आधे घंटे मेरिनेशन के लिए एक अलग पैन में थोड़ा सा बटर ले लिया है यहां पे कैप्सकम के ऐसे स्लाइस कट करके डाल देंगे अगर एक छोटा सा साइज हो तो आप पूरा ले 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 बड़ा हो तो हाफ ले ले एक मीडियम साइज के अनियन का रिंक कट करके यहां पे डाल देंगे और फ्लेम को एकदम हाई रखेंगे और आदे मिनट के लिए हाई फ्लेम पे इसे सौते कर लेते हैं यहां पे फ्रेश कुटी थोड़ी स जो हमारा मैरिनेटेड चिकन था इसमें डाल देते हैं अभी स्टार्टिंग में फ्लेम को थोड़ा सा हाई रखेंगे और जब नीचे थोड़ा सा कोट हो जाएगा तो इसे हम पलट देते हैं और अब इसे 10-12 मिनट के लिए हम कवर कर देंगे कि हमारा चिकन एकदम अच्छे पलट के फ्राइब कर लेते हैं देखें ब्राउन इसपोट आ गया तो यहीं पर जो मारी फ्राइड वेजी थी यहीं पर डाल देते हैं अच्छे से बस एक मिनट के लिए मिक्स करेंगे और यह फाइनल हमारा स्टेप हो गया तो इसे अब हम साइड में रखते थे हैं उसके कारिमलाइज होने लगेगा वैसे हम यहाँ पर एक टेबल स्पून जो है मैदा डाल देते हैं इसे भी लो फ्लेम पर थोड़ा सा बटर में और गार्लिक में भून लेते हैं एक कप जो है मिल्क डाल देते हैं इसमें क्रीम भी है और इसे हम मिक्स करते जाएंगे और मिल्क करके डालेंगे अगर जरूरत लगेगी तो थोड़ा सा मिल्खम और बढ़ा देंगे कंसिस्टेंसि के हिसाब से और इसको बिल्कुर स्मूथ कर लेते हैं तो यहां पर इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया विसमें फ्रेश कुटी तोड़े सी काली मिर्च डालेंगे एक तो यह हमारा सास बनके तयार हो गया है तो यह एकदम लास्ट में आपको तयार करना है जब हमने ये चिकन मिक्स करके रख दिया है अब इसे दुबारा हम थोड़ा सा हीट देंगे और इसके उपर अपने सास को अच्छे से स्प्रेड कर देंगे पूरे चिकन को वेजीस को और धनिया की पत्ती डाल देते फ्लेम को लो रखेंगे और 4-5 मुनट के लिए इसे हम कवर कर देते हैं कि चीज हमारा अच्छे से मेल्ट हो जाए और सारा फ्लेवर जो है चिकन में आ जाए जो हमारा गार्लिक का है, चीज का है और जो white sauce है सारी चीजें तो यहाँ पर देखें चीज मेल्ट होने लगा है और यह अभी मैंने बीच में खोल के देखा है कि चीज हमारा धीरे-धीरे मेल्ट हो रहा है तो यह finally इसे 5 मिनट हो गए है और बहुत जबरदस्त हमारा चीजी garlic chicken बनके तयार है बहुत ही tasty बहुत ही जबरदस्त बनके तयार होता है पराठे रोटी के साथ आप उल्लिया चाटते रह जाएंगे आप पराठे को बना के और इसको बीच में रख के आप उसका tasty सा रोल भी बना सकते हैं क्विक सा कहीं ले जाना हो और ब्रेड के साथ भी आप इसे सैंड्विस्ट में भी सर्व कर सकते हैं जरूर ट्राइ करिएगा इस डिलिशियस रेस्पी को अपने फैमली फ्रेंड्स के साथ भी जरूर शेयर करें और लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले थैंक्स पॉर वाचिंग